मुझे लगता है ये देखो, दुनिया पर एक ऐसी आपत्ति आई कि जिसकी किसी ने कभी सोचा भी नहीं था, कल्पना नहीं की थी, ना उसका अता पता है कि कहाँ से आया और कैसे अभी चाइना से वो संक्रमण आया यहाँ, लेकिन आगे जाने के बाद उसका कोई वैक्सीनेशन अभी निकला नहीं है। तो जब तक वैक्सीनेशन नहीं निकलता, तब वैक्सीन नहीं निकलता, तब तक ये सवाल रहेगा कि हमें कोविड के साथ ही जीना पड़ेगा एक तरह से, और ये न्यू नार्मल है। और इसलिए जैसे मास्क लगाना, बारी बारी से हाथ धोना, छह फुट की दूरी, दो गज की दूरी बहुत जरूरी, ये प्रधानमंत्री का संदेश का अमल करना, ये मुझे लगता है ये न्यू नार्मल है। और ये अब वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का ज्यादा उपयोग करना, वर्क फ्रॉम होम करना, ये सब इसका हिस्सा है। और मुझे लगता है समाज ने बहुत अच्छी तरीके से 40 दिन में ये सीख लिया है और आत्मसात किया है। 130 करोड़ का देश विदाउट एनी इंसिडेंस इतना बड़े पैमाने पर सफलता पाता है, ये एक अद्भुत सफलता है और इसको हम बनाए रखेंगे, क्योंकि लोगों को अपनी जान की भी परवाह है और प्रधानमंत्री के बारे में एक विश्वास लोगों के मन में हो गया कि ये हमारे लिए कर रहे हैं।